Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel आज हम बात करेंगे डाइपटीस को कंट्रॉल करने के बारे में कि जिसमें की काजू जो की डाइपटीस को कंट्रॉल करने में रामबन इलाज है इसे पहले Friends अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब नहीं किया है तो कर दें ताकि आगे भी हमारे अपलर्ड साब तक असानी से पहुँच जाएं शरीर जब इंसुलिन प्रतिरोधी हो जाता है या फिर पैंक्रियाज इंसुलिन हार्मन का उत्पादन नहीं कर पाता तो लोग डाइबटीस की बिमारी का शिकार हो जाते हैं वर्तमन समय में अनईमित खानपन और अस्वस्त जीवन शाली के कारण लोग मदुमे की चपेट में आ रहे हैं मदुमे के मरीजों को अन्य गंबीर और जानलेवा स्वस्ते समस्याएं जैसे हार्ट अटेक, किड्नी, फेलियर, मल्टिपल आरगन फेलियर और ब्रेन स्ट्रोक की अधिक संभावनाएं होती हैं इसलिए डाइबटीस के रोगियों को हेल्थ एक्सपर्ट्स खानपन का विशेश रूप से ध्यान रखने की सला दी जाती है क्योंकि खानपन गुनून में गुलुकोस के स्तर को प्रभावित करता है बलड शूगर का स्तर बढ़ना मरीजों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है स्वास्ते विशेश अग्यों की माने तो डाइबटीस के मरीजों के लिए काजू का सेवन करना काफी फाइदे मंद होता है काजू एक तरह का ड्राइफ रूट जिसमें प्रोटीन, फोलेट, मैगनीशियम, फासफोर्स, स्खनिज, आइरन, फाइबर, एंटी अक्सिडेंट, विटामिन और मिनरल्स की अच्छी खासी मातरा मुझूद होती है काजू में मुझूद यह पोशक तत्व, खून में गुलुकोस के स्थर को स्टेबलाइज करने में मदद करते हैं यसे में ड्राइफ टिस के मरीज अपने ड्राइट रोटीन में काजू को शामिल कर सकते हैं आप चाहे तो रोस्टेड काजू को सनेक्स के तोर पर भी खा सकते हैं काजू ना सिरफ डाइपटीज की बीमारी में लाबदायक होता है बलकि यह कई तरह की स्वास्ते समस्याओं से भी बचाता है वजन कम करने में हैं कारगर काजू में मजूद मेगनेशियम और फाइबर बॉडी में फैट कारवो हाइडरेट के मेटापलीजम को बढ़ाता है जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है जुर्यों को करे दूर निम्मित तोर पर काजू के सेवन से एजिंग के निशान जैसे जुर्यों से चुटकारा पाने में मदद मिल सकती है काजू में मुझूद विटामिन ई और एंटी आक्सीडेंट गुन खून को प्योरिफाई करने में मदद करते हैं जिससे स्किन प्राबलम्स भी दूर होती है हड़ियों को करे मजबूत काजू में केल्शियम की अच्छी खासी मातरा होती है ये हड़ियों को मजबूत बनाने में मदद करता है एसे में लोग इस सूपर फूट को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं बालों को बनाए खूब सूरत काजू बालों को मजबूत बनाने में भी मदद करता है इसमें मजूद मेगनीशियम, जिंक, आईरन और फासबॉर्स उन्हें चमकदार और मुलायम बनाते है आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक, शियर और सब्सक्राइब जरूर कर दे धन्यवाद